नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak रणतंत्र में आपका स्वागत है। थ्री इडियट्स पिक्चर में जब रणछोड़ दास अपनी क्लास टॉप कर जाते हैं तो उनके दोस्तों फरहान और राजू रस्तोगी को बड़ा दुख होता है, लेकिन फिर वो कहते हैं कि हम दुखी थे लेकिन हमसे भी ज्यादा दो लोग और दुखी थे। बस समझ लो कि आज के मैच में भी यही हुआ है। हैदराबाद की हार पर हैदराबाद वाले भले ही दुखी रहे हों, लेकिन वो लोग तो स्टेडियम आने से पहले होटल चेकआउट करके आए होंगे। हैदराबाद पर असली उम्मीदें तो बेंगलुरु और राजस्थान वालों ने टिका रखी थी, लेकिन मुंबई की जीत के साथ ही अब एक बात क्लियर हो गई है कि संजू सैमसन की टीम राजस्थान अब इस टूर्नामेंट से ऑफिशियली बाहर हो गई है। वो जो उन लोगों ने अपना लगेज बांध लिया था ना, उसको खोलने की जरूरत नहीं है, बैग पैक करके घर से निकल लो राजस्थान वालों, आप लोगों से अब अगले साल मुलाकात होगी। इसी तरह बेंगलुरु वाले भी इस उम्मीद में थे कि अगर मुंबई हार जाती तो उनके ऊपर से प्रेशर कम हो जाता, लेकिन मुंबई जीत गई और अब उनका गेम मस्ट विन गेम बन चुका है। हालांकि उनका नेट रन रेट अभी भी मुंबई से अच्छा है, इसलिए बेंगलुरु के लिए इक्वेशन बड़ा सिंपल है, उनको अपना मैच जीतना है चाहे जिस भी अंतर से जीते, लेकिन हार उनके ई साला कप नमदे को अगले साला कप नमदे बना देगी। अब यहां पर भी ट्विस्ट सुन लीजिए, बेंगलुरु में हो रही है धुआंधार बारिश। जब तक हम ये वीडियो बना रहे थे तब तक तो ये मैच शुरू नहीं हो पाया था, और मान लीजिए कि ये मैच बारिश की वजह से पूरा नहीं हो पाता तो भी बेंगलुरु इस टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। बहुत गोलमोल है भैया मामला। रोहित और कोहली के फैंस के लिए अगले कुछ घंटे बहुत क्रिटिकल होने वाले हैं, लेकिन इससे पहले कि हम आपको बेंगलुरु वाले मैच के बारे में बताएं, आपको हम डिस्क्रिप्शन में भेजना चाहेंगे कीवी ऐप का लिंक दिया है। एक ऐसा ऐप जहां पर नॉलेज और पैसा दोनों की भरमार है। दस सेकंड में दस हजार रुपए अगर जीतना चाहते हैं तो रात को साढ़े ग्यारह बजे इस ऐप पर हमको लाइव मिलिएगा। आज रात बेंगलुरु वाले मैच के बाद अगर हो पाया <laughs> तो हम लोग लाइव मिलेंगे और फ्री में आपको क्विज खिलाकर पैसे जितवा देंगे। लेकिन उससे पहले आपको इस ऐप को डाउनलोड करना होगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, डाउनलोड करिए कीवी ऐप। और अब बात कर लेते हैं मुंबई और हैदराबाद के मैच के बारे में, शुरू करते हैं। तो हुआ यह कि एक मस्ट विन मुकाबले में मुंबई के कैप्टन Rohit Sharma ने टॉस जीता, पहले गेंदबाजी कर ली और हैदराबाद वालों ने एक नया ओपनिंग कॉम्बिनेशन मार्केट में उतारा। इसमें थे अग्रवाल जी के लड़के मयंक और शर्मा जी के लड़के विवरांत। वैसे तो मुंबई वाले ये उम्मीद करके आए थे कि शर्मा जी का लड़का चलेगा, लेकिन उनको इस बात का बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि वो लड़का विवरांत होगा। ऑक्शन में विवरांत ने अपना बेस प्राइस 20 लाख रुपए सेट किया था, लेकिन कुछ मिनटों में ही उनकी बोली करोड़ों रुपए के पार जा चुकी थी। कोलकाता और हैदराबाद के बीच उनको लेने के लिए एक लंबी जंग चली, लेकिन अंत में हैदराबाद वाले विवरांत को उनके बेस प्राइस से तेरह गुना ज्यादा में लेने में कामयाब हो गए। और आज इस लड़के को खेलते देखकर सबका रिएक्शन यही था कि आखिर अभी तक हैदराबाद ने इनको कहां छुपा रखा था। इस ओपनिंग जोड़ी ने हैदराबाद को इस साल की बेस्ट ओपनिंग पार्टनरशिप लगा कर दी। दोनों ही बल्लेबाजों ने अपनी हाफ सेंचुरी पूरी करी, दोनों ही बल्लेबाजों ने मुंबई के गेंदबाजों को और कप्तान Rohit Sharma को परेशान कर रखा और दोनों ने ही पहले विकेट के लिए 140 रन जोड़ दिए। यहां से ऐसा लग रहा था कि हैदराबाद वाले 225 के आसपास का टारगेट बना के दे देंगे, लेकिन जैसे ही विवरांत 69 पर और मयंक अग्रवाल 83 पर आउट हुए, इसके बाद हैदराबाद वाले अपना रास्ता भटक गए और उनको गुमराह करने वाले सबसे बड़े गेंदबाज थे मुंबई के आकाश मधवाल, जिन्होंने अपने चार ओवर के स्पेल में चार विकेट हासिल किए और मुंबई की सीजन की सबसे बड़ी परेशानी यानी डेथ ओवर को सॉर्ट कर दिया।
Mumbai ने आखिरी चार ओवरों में सिर्फ़ एक चौका और एक छक्का दिया, जिसकी वजह से हैदराबाद को 200 रन तक रोकने में वो कामयाब हो गए। अब देखो, Mumbai ने आखिरी ओवरों में हैदराबाद वालों को तो रोक लिया, लेकिन खुद को भी तो 200 रन बनाने ही थे। यहाँ आपको बता दूँ, अगर Mumbai को नेट रन रेट के मामले में बेंगलुरु से ऊपर निकलना था तो उनको ये टारगेट 12 ओवर में ही बना लेना था, जो कि आपको, हमको और देवलोक से पाताल लोक तक सबको पता है कि होने वाला तो नहीं था। इसलिए Mumbai का बेस्ट ऑप्शन ये था कि किसी तरह ये वाला मैच जीतें और उम्मीद करें कि आज शाम को होने वाले मैच में बेंगलुरु हार जाए। और उन्होंने अपना काम बखूबी किया। साल के आखिरी लीग मैच में Mumbai को लीड किया कैप्टन Rohit Sharma ने और कर दिखाया कि आज के दिन सिर्फ़ विवरांत अकेले शर्मा नहीं होंगे जो चमकेंगे। रोहित ने अपने पार्टनर ईशान का विकेट जल्दी गिरने के बाद सैंतीस गेंदों में छप्पन की शानदार पारी खेली। उनकी फॉर्म की वापसी देखकर Mumbai के फैंस को इतनी खुशी नहीं हुई होगी जितना इंडियन क्रिकेट फैंस को हुई। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल शुरू होने में बस तीन हफ़्ते बाकी हैं और Rohit Sharma की फॉर्म वापसी हमारे लिए इस फाइनल से रिलेटेड पहली अच्छी खबर है। लेकिन Mumbai के हीरो रहे कैमरन ग्रीन। अभी तक ग्रीन की बैटिंग पोजीशन Mumbai ने आलू की तरह रखी थी, कभी भी कहीं भी किसी के भी साथ फिट कर देते थे, लेकिन कैमरन ग्रीन ने बिल्कुल आलू वाला ही काम किया है, जहाँ फिट हुए स्वाद दे दिया। इस मैच में तीन नंबर पर खेलते हुए ग्रीन ने दिखा दिया कि अंबानी जी ने उनका अकाउंट पैसे से क्यों भर दिया था। आठ चौके, आठ छक्के और सैंतालीस गेंदों में सौ रन। ग्रीन ने दिखा दिया कि आखिर के ओवरों में जो हैदराबाद लड़खड़ाई है उसका उनको क्या अंजाम भुगतना पड़ा, क्योंकि 201 का टारगेट वानखेड़े पर बिल्कुल भी सेफ नहीं था और इस टारगेट को ग्रीन ने चेज नहीं किया बल्कि मजाक बना दिया बाबा। हैदराबाद के बॉलिंग कोच मुरलीधरन और डेल स्टेन खून के आँसू रोए होंगे अपने गेंदबाजों की ऐसी गेंदबाजी देखकर। 18 ओवर में Mumbai ने मामला सुलटाया और अब Mumbai 16 पॉइंट के साथ पॉइंट्स टेबल में चौथे नंबर पर पहुँच गई है। लेकिन क्या बेंगलुरु आज आखिरी मैच जीतकर Mumbai को बाहर करेगी या खुद बाहर हो जाएगी, शाम तक आपको पता चल जाएगा। और इस लीग के आखिरी मुकाबले का हालचाल और बवाल लेकर सुबह तो मिलेंगे, लेकिन रात को लाइव मिलेंगे कीवी ऐप पर साढ़े ग्यारह बजे। हेलो, और इस चैनल पे भी लाइव आते हैं, ऐप पे भी लाइव आते हैं, और ऐप पर तो आपको फ्री में क्विज खेलकर 10 सेकंड में दस हजार रुपए जीतने का मौका है। तो जल्दी से कीवी ऐप को डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, और चैनल सब्सक्राइब करके जाना। रणतंत्र लेकर कल सुबह आएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।